अलग अलग ज़रूरत के हिसाब से अलग तरह के rupay card जारी किए जाते हैं। rupay card को आरबीआई द्वारा 2012 में लॉन्च किया गया था। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे rupay card Kya hai, इसके फ़ायदे क्या हैं, इसके नुकसान क्या है, आप rupay card कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। रुपे एक Indian multinational financial service payment network है। आरबीआई ने इसे 2012 में लॉन्च किया था। भारत में रिटेल पेमेंट्स को बढ़ावा देने के लिए एनपीसीआई ने एक पहल के रूप में इसकी शुरुआत की है। कैशलेस इकोनॉमी बनाने की दिशा में रुपे को लॉन्च किया गया है। रुपे शब्द रुपये और पेमेंट को मिलाकर बना है। rupay debit card एक प्लास्टिक कार्ड है जिसका इस्तेमाल पेमेंट करने के लिए किया जाता है। बैंक अपने ग्राहकों को यह कार्ड जारी करती है। इसे देश भर में मौजूद पीओएस डिवाइस, atm और ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पर इस्तेमाल किया जाता है। भारत ने रुपे के साथ लोकल कार्ड फैसिलिटी के जरिए इंटरनेशनल मार्केट में एंट्री ली है। rupay debit card बैंक द्वारा जारी किए जाते हैं। ये बैंक ग्राहकों की योग्यता के आधार पर अलग अलग तरह के rupay card जारी करते हैं। इसका सीधा फायदा ग्राहकों के साथ बैंकों को भी मिलता है। rupay debit card कई प्रकार के होते हैं। RuPay classic debit card, RuPay platinum debit card, RuPay select debit card, contactless debit card, सरकारी scheme debit card. RuPay debit card के साथ यूजर्स को कई शानदार फीचर्स मिलते हैं, जैसे rupay debit card एक डोमेस्टिक भुगतान गेटवे है, इसमें लेन देन की लागत कम है। रुपे के साथ ट्रांजैक्शन प्रोसेस काफ़ी फास्ट है। रुपे बैंकों को कोई नेटवर्क रजिस्ट्रेशन फीस देना नहीं पड़ता। यह सीमित या बिना बैंकिंग उपलब्धता वाले ग्रामीण क्षेत्रों में भी आसान और सुलभ सर्विस देता है। कॉन्टैक्टलेस debit card के जरिए ग्राहक बिना पिन डाले एक दिन में पाँच हज़ार रुपये तक की ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। अलग अलग तरह के rupay debit card पर कई तरह के बेनिफिट्स मिलते हैं। इस वीडियो में मैंने आपको rupay card से जुड़ी सारी जानकारी दी है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, वीडियो को लाइक जरूर कर दें और चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें।